आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, इस क्वेश्चन में हमसे पूछा है प्रीडोमिनेंट मटेरियल प्रेजेंट, ठीक है, P R E S E N T, present in cork cell walls is, यानी कि जो कॉर्क की सेल वॉल्स होती हैं उसके अंदर हमारा प्रीडोमिनेंट कौन सा कंपाउंड प्रेजेंट होता है। ओके, देखो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए पहले हम समझते हैं कि हमारा जो कॉर्क होता है वो बनता कैसे है। ठीक है, तो देखो हमारा जो डाइकॉट स्टेम होती है उसमें दो जगह सेकेंडरी ग्रोथ होती है, एक तो स्टेले वाले पोर्शन में यानी कि इसके अंदर, एक होती है एक्स्ट्रा स्टेलर रीजन में यानी कि इस वाले पोर्शन में। ठीक है, इस वाले पोर्शन में। तो कॉर्क जो होता है हमारा वो एक्स्ट्रा स्टेलर पोर्शन में बनता है। कैसे बनता है वो हम देखते हैं अभी। देखो कॉर्टेक्स प्रेजेंट होता है यहाँ पे, तो कॉर्टेक्स के जो आउटर मोस्ट सेल्स होते हैं, ठीक है, कैसे cells, outer most cells, they become meristematic, और ये क्या बना लेते हैं, एक लेयर ऑफ सेल्स जिसका नाम क्या होता है, कॉर्क कैम्बियम। ओके, इसको हम फैलोजन भी कहते हैं। अब ये कॉर्क कैम्बियम मेरिस्टेमेटिक है तो ये डिवाइड करेगा, ठीक है, और ऊपर और नीचे दोनों साइड क्या बनाता है, लेयर्स ऑफ सेल्स। ऊपर ये क्या बनाता है, कॉर्क, ठीक है, जिसको हम कहते हैं फैलम, और नीचे ये बनाता है सेकेंडरी कॉर्टेक्स और वी कैन से फैलोडर्म। अब नीचे हम एक डायग्राम बना रखा है, हमने पेश कर रखा है, इस पे चलते हैं। देखो ये रहा हमारा phellogen, single layer of cells है। कैसे बनी है, कॉर्टेक्स के आउटरमोस्ट सेल्स से। इसने क्या करा, नीचे बनाया क्या, सेकेंडरी कॉर्टेक्स, ठीक है, और ऊपर बनाया क्या, कॉर्क। अब देखो कॉर्क के सेल्स जो होते हैं वो कैसे हैं, एक तो रेक्टेंगुलर शेप्ड है, ऊपर से इनकी वॉल्स आपको कैसी दिख रही हैं, थोड़ी थिक दिख रही हैं, ठीक है। तो इनकी जो वॉल्स होती हैं इस पे डिपोजिशन होता है सुबरिन का। अब ये जो सुबरिन होता है हमारा, ये इम्परमेबल होता है टू वाटर एंड गैसेस, यानी कि कोई भी गैसेस एक्सचेंज नहीं होने देता। तो आपको यार लग रहा होगा कि फिर अब गैसेस एक्सचेंज होने नहीं दे रहा तो प्लांट्स के जो इनर टिश्यू है वहाँ पे गैसेस कैसे जाएँगी, ठीक है। तो उसी को दिखाने के लिए हमने इस डायग्राम में एक और स्ट्रक्चर दिखा रखा है, वो है लेंटिसेल्स। हमारी जो स्टेम होती है उसके पास प्रेजेंट होते हैं पोर्स, ठीक है, और उस पोर्स के जो रीजन होता है वहाँ पे प्रेजेंट होते हैं कॉम्प्लीमेंट्री सेल्स, जो कॉर्क सेल्स से होते हैं एकदम डिफरेंट। इन कॉम्प्लीमेंट्री सेल्स में सुबरिन डिपोजिशन नहीं होता, हम यहाँ पे लिख देते हैं, यहाँ पे सुबरिन नहीं होता। इनकी सेल वॉल कैसी होती है, थिन होती है। हमारे कॉर्क जो थे उनकी सेल कैसे थे, थिक थे, due to deposition of suberin. तो थ्रू दिस सेल्स, ठीक है, यानी कि इस सेल्स के थ्रू क्या होता है, गैसेस एक्सचेंज होता है बिटवीन एटमॉस्फेयर, ठीक है, and internal tissue of plant. तो हमसे क्वेश्चन में पूछा था कि प्रीडोमिनेंट मटेरियल कौन सा प्रेजेंट होता है कॉर्क में, तो इट इज सुबरिन, ठीक है। अब देखो कॉर्क की इसी प्रॉपर्टी के लिए इसको वेरियस पर्पस के यूटिलाइज किया जाता है। कॉर्क क्या कर रहा है, किसी भी गैसेस को और वाटर एक्सचेंज नहीं होने दे रहा, तो जो बॉटल कॉर्क्स होते हैं, यानी कि जैसे हमारे केमिकल्स होते हैं, ठीक है, केमिस्ट्री लैब्स में हम केमिकल रखते हैं, उसमें जो कॉर्क बनता है या जो कॉर्क यूज होता है वो यही वाला होता है, ताकि जो अंदर केमिकल प्रेजेंट है उसके साथ कोई भी गैस अंदर ना जाए और कोई भी रिएक्शन ना हो, ठीक है। तो ये जो कॉर्क होता है वो काफ़ी यूजफुल होता है। तो हमने इसकी प्रॉपर्टीज भी देख ली और इसके अंदर प्रीडोमिनेंट मटेरियल हमारा कौन सा प्रेजेंट है, सुबेरिन। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा option three। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।